अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं खैरियत होंगे। तो आज के इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं सऊदी अरब की एक ज़रूरी अपडेट और बेहतरीन अपडेट जो आई है अपडेट दो दिन पहले की। हालांकि ये बहुत ज़रूरी मैं समझता हूं आपको शेयर करना, क्योंकि यहाँ पे Huroob के हवाले से एक अपडेट, एक बेहतरीन अपडेट आई है कि आप जिनके ऊपर Huroob लगा वो तनाजुल ले सकता है, उनका Huroob भी कट सकता है, वो भी बिना कफील और कंपनी मुअस्ससे की इजाज़त के बिना वो कहीं पर भी तनाजुल ले सकता है, उनका Huroob हट जाएगा, उनका Huroob cancel हो जाएगा। तो आइए इस अपडेट के बारे में पूरा डिटेल से जानते हैं। उसमें कुछ शर्तें रखी गई हैं। इसके अलावा यहाँ पे लेबर कोर्ट की तरफ से बहुत अच्छी खबर आई है। एक सौ उनचास लोगों को यहाँ पे 10 कंट्री के लोग थे जिसमें 28 मिलियन रियाल मिला है। चलिए आज इस अपडेट के बारे में बताऊंगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट फिर से कि अगर आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो सबसे पहले यहाँ पे अपडेट जानते हैं यहाँ पे लेबर कोर्ट की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे लेबर कोर्ट ने एक अच्छा फैसला सुनाया। जो 10 कंट्री के लोग थे एक कंपनी में काम करते थे, एक सौ उनचास लोग यानी 149 लोग थे यहाँ पे। इन्होंने कंप्लेन की labour court, Riyadh labour court में यहाँ पे इनके हक में फैसला आया। यहाँ पे 28 मिलियन रियाल यहाँ पे इनको कंपनी को देना, इन लोगों को एक सौ उनचास लोगों को 28 मिलियन रियाल मिलेगा। 28 मिलियन यानी तकरीबन 2 करोड़ 8 लाख रियाल यहाँ पे मिलेगा, कंपनी देगी इन वर्करों को। तो ये अच्छी अपडेट इस वजह से मैं बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे बताया एक लोग, ये सब एक सौ उनचास लोग जो थे ये मुत्तहिद होके जाके कंप्लेन किए हैं कोर्ट में। तो एक लोग गलत हो सकते हैं लेकिन एक सौ उनचास लोग थोड़ी गलत होंगे। इसी वजह से यहाँ पे बहुत अच्छा इनके हक में फैसला आया। जो कंपनी इनके साथ ज़्यादती कर दी थी, अब इनको 28 मिलियन रियाल मिलेगा। किसी का बकाया था, किसी का नहीं मिल रहा था, यानी इन्हीं के पीछे जिन लोगों का अगर गलत था वो भी सही हो जाएगा। तो ये अपडेट के मुताबिक मैं इस वजह से इस वीडियो को शेयर कर रहा हूँ। अगर कोई आपके साथ ऐसा होता है तो आप लोग मुत्तहिद होकर जाके आपने कंप्लेन, जो यहाँ पे वर्कर हैं, यहाँ पे लेबर कोड उनके हक में फैसला सुनाती है। अगर आप गलत होंगे तो अलग बात, अगर आप सही होंगे तो आपके हक में फैसला आएगा। तो ये अपडेट थी रियाद लेबर कोर्ट की, तो ये बहुत बेहतरीन अपडेट थी। इसके अलावा यहाँ पे मैं अगली अपडेट आपसे शेयर कर दूं, Ministry of Human Resources यानी यहाँ पे लेबर मिनिस्ट्री जो है इनकी तरफ से एक अपडेट आया। जो लोग के ऊपर Huroob लगा है अगर वो तनाजुल लेना चाहते हैं अपने बिना कफील और मुअस्ससे, अपने बिना कंपनी की इजाज़त के आप कहीं भी तनाजुल ले सकते हैं, आपका Huroob भी कैंसिल हो सकता है। ये बहुत अच्छी अपडेट है, लेकिन यहाँ पे इसमें कुछ शर्त रखी गई है तो आप उस शर्त को ज़रूर सुने। अगर आपके साथ ऐसा है तब आपका तनाजुल, आपका Huroob cancel हो सकता है। आप कहीं भी जाके काम कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं, किसी भी कंपनी में किसी भी कपिल के यहाँ तनाजुल ले सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको पूरी जानकारी हो। यहाँ पे अपडेट के मुताबिक बताया गया कि जिस कंपनी में आप काम करते हैं वो कंपनी अब बंद हो गई है, उसका सिस्टम गवर्नमेंट की तरफ से लॉक कर दिया गया, उसको हटा दिया गया। अगर उसका वर्कर यहाँ पे वो कहीं पे भी जाके अपना तनाजुल ले सकता है, अगर उसका Huroob भी लगा है तो उसका Huroob भी कैंसिल हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे अगली कंडीशन बताई गई, अगली शर्त बताई गई, अगर कंपनी या कफिल या मुअस्ससा जो आपको Huroob लगाता है अगर वो 30 दिन के अंदर में आपका कंट्रैक्ट को ऑनलाइन नहीं करता, आपको यहाँ पे आने के बाद आपके कंट्रैक्ट को ऑनलाइन नहीं करता है सऊदी अरब में, तो आप उस कंपनी या उस कफील या मुअस्ससा की इजाज़त के बिना कहीं भी आप ट्रांसफ़र ले सकते हैं, तनाजुल ले सकते हैं, वो आपके ऊपर हुरूफ नहीं लगा सकता। आप अब यहाँ पे समझने की बात है, जैसे कि यहाँ पे मैं आपको बता दूं, बहुत सारे यहाँ पे जो सऊदी है जो अपनी कंपनी शुरू करते हैं तो वो यहाँ पे गवर्नमेंट के यहाँ आपको अपने पेपर बनाना होता है अपनी कंपनी को यहाँ लॉन्च करने के लिए। तो यहाँ पे जब अप्लाई करते हैं अपनी कंपनी को बनाने के लिए यहाँ पे सऊदी, तो उसी दम ये अपना वीज़ा को भी अप्लाई कर देते हैं वीज़ा वर्कर बुलाने के लिए। तो यहाँ पे जब वर्कर बुलाने के लिए जब वीज़ा अप्लाई हो जाता है तो यहाँ पे वर्कर आ जाते हैं। अगर तीस दिन तक उनका कंपनी नहीं चालू होती है तो आप इस सिचुएशन में आप कहीं भी अपना ट्रांसफ़र करा सकते हैं। वो जो कफिल आपको बुलाया है, अगर तीस दिन हो गया, इकतीसवें दिन आपके ऊपर वो ना हुरूप लगा सकते हैं ना वो कुछ आपके साथ कर सकता है। आप कहीं भी दूसरी कंपनी में या कहीं भी दूसरी जगह तनाजुल ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे अगली कंडीशन बताई गई है, यानी अगली शर्त बताई गई है, जिसमें बताया गया कि चाहे कफिल हो या कंपनी हो या मुअस्ससा हो, अगर वो रेड कैटेगरी में आता है, वहाँ पे जितने भी काम करने वाले लोग हैं पचहत्तर परसेंट अगर लोगों का वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट ऑनलाइन नहीं हुआ है, अगर उनका कीवा प्लेटफॉर्म पे पचहत्तर परसेंट लोगों का ऑनलाइन कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है, तो वहाँ के वर्कर चाहे वो मुअस्ससा में काम करता है या फिर कंपनी में या कफिल के अंडर में काम करता है, वो बिना उनकी मर्जी के अपनी दूसरी जगह कंपनी में तनाजुल ले सकता है, ट्रांसफ़र ले सकता है। वो मुदीर कंपनी या कफिल आपके ऊपर वो हुरूफ नहीं लगा सकता है। यानी यहाँ पे बताया गया अगर सौ वर्कर है तो पचहत्तर लोगों का यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कीवा प्लेटफॉर्म पे ऑनलाइन होना चाहिए। अगर यह कंपनी या कफिल या मुअस्ससा अगर ऐसा नहीं करता है, वो कॉन्ट्रैक्ट को ऑनलाइन नहीं करता है, वहाँ के वर्कर वो वहाँ पे कहीं पे भी वो जा सकते हैं, दूसरी कंपनी में तनाजुल ले सकते हैं, उनके ऊपर कोई हुरूफ नहीं लगेगा। और इसके अलावा यहाँ पे एक कंडीशन और रखी गई है, एक शर्त और बताई गई है जो मैं आपको बता दूं, चाहे कोई भी कंपनी हो या मुअस्ससा हो या कफिल हो, अगर वो रेड जोन में आ जाता है, वो अपने वर्कर को 80 परसेंट सैलरी नहीं देता है, तब भी आप कहीं भी, भी अपना कफाला करा सकते हैं, आप तनाजुल करा सकते हैं, वो आपके ऊपर हुरूफ नहीं लगाएगा। यानी यहाँ पे टोटली बताने का मकसद ये है कि अगर रेड जोन में आ जाती है कंपनी हो या मुअस्ससा अगर रेड जोन में आ जाता है तो वो आपको एक हज़ार आपकी सैलरी है तो कम से कम उसको आठ सौ देना होगा गिरी हालात में, यानी उसका रेड लिस्ट जब है वो गिरी हालात में आपको आठ सौ देगा, तब आपका यहाँ पे वो आपका कॉन्ट्रैक्ट नहीं कैंसिल होगा। अगर आपका वो आठ सौ नहीं देती तो आप कहीं पे भी उनकी बिना मर्जी के कहीं पे भी आप ट्रांसफ़र करा सकते हैं, तनाजुल ले सकते हैं, वो आपके ऊपर हुरूफ नहीं लगा सकता। तो ये आपको बताया गया कि यहाँ पे दो तीन सर जो मैं बताया हूँ लास्ट में, इसमें बताया गया अगर इस कंडीशन में आप आते हैं तो वो आपके ऊपर हुरूफ नहीं लगा सकते। यहाँ पे हुरूफ वालों के लिए टेंशन की बात है कि जिन लोगों का हुरूफ लगा उनका कैंसिल कैसे होगा। जैसे कि मैं पहले बता दिया हूँ, अगर किसी भी कंपनी का मुअस्ससा या कोई भी हो, अगर वो बंद हो गए, यहाँ पे सिस्टम में हटा दिया, गवर्नमेंट के सिस्टम से यहाँ पे हटा दिया गया है, तब आपका जो हुरूफ लगा तो आपका हुरूफ कैंसिल हो सकता है, आप दूसरी कंपनी में कफाला करा सकते हैं, तनाजुल ले सकते हैं। अगर आपकी कंपनी यहाँ पे बची है तो आपके ऊपर हुरूफ कैंसिल नहीं होगा।
तो ये आपको मैं अपडेट जो बताया हूँ, तो आप इसमें अगर आते हैं तो आपका काम हो जाएगा, अगर नहीं आते हैं तो आपका ये काम नहीं हो पाएगा, आपका यानी Huroob cancel नहीं हो पाएगा, ना आप कफाला ले सकते हैं। तो दोस्तों ये आज की अपडेट जो मैं शेयर किया हूँ Ministry of Human Resource की तरफ से, ये बहुत बेहतरीन अपडेट आई है मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की तरफ से। तो इस वीडियो को दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिए, जिन लोगों की ये ज़रूरत है इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, अगर चैनल पे नए तो चैनल को ज़रूर Subscribe करना, क्योंकि मैं इजाज़त चाहता हूँ। इंशाअल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलता हूँ। दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखना।